इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Mitroja 7.5 tablet का इस्तेमाल depression के इलाज में किया जाता है. यह दवा मस्तिश्क में रासायनिक दूतों, यानि की serotonin और noradrenaline के स्तर को बढ़ा कर काम करती है, जो मस्तिश को शांत करने और नसों को आराम देने में मदद करती है, इस प्रकार आपके अवसाद का इलाज करती है. Mitroja 7.5 tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है. रक्त में एक समानस्तर बनाए रखने के लिए इस दवा को प्रतीक दिन एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है. यदि आपको कोई खुराक याद आती है, तो जैसे ही आपको याद आए, इसे ले लें. किसी भी खुराक को न छोड़ें और बहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोस पूरा करें. यह महत्वपून है कि यह दवा अचानक बंद न हो क्यूंकि इससे आपके लक्षन और खराब हो सकते हैं. इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट्स में मूह में सूखापन, भूख में वृध्धी और सिर्दर्ध शामिल हैं. यह चक्कर आना और नींद आने का कारण भी बनता है. इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है. तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवशक्ता हो. यह दवा वजन बढ़ने का कारण हो सकती है. इसलिए आपको संतुलित आहार लेना चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए. इसके अलावा, यदि आप इस दवा को लेने के बाद गले में खराश या बुखार का विकास करते हैं, तो अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.